नमस्कार, मैं प्रोफेसर राम बख्श, भारतीय भाषा केंद्र, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, नई दिल्ली। आज हम पाश्चात्य काव्यशास्त्र प्रश्न पत्र के अंतर्गत Sartre की साहित्य दृष्टि पर विचार करेंगे। इस पाठ के अध्ययन के उपरांत आप Sartre की दार्शनिक दृष्टि की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे, Sartre की साहित्य की अवधारणा से परिचित हो सकेंगे और Sartre की जो प्रतिबद्धता की अवधारणा है और उस प्रतिबद्धता की अवधारणा के साथ साहित्य का उद्देश्य ये समझ पाएंगे Sartre इसके बारे में क्या सोचते हैं। ज्यां पाल Sartre 20वीं शताब्दी के बहुत प्रभावशाली चिंतक थे और मुख्यतः उनका जो संबंध है वो अस्तित्ववादी दर्शन से माना जाता है। अस्तित्ववादी दार्शनिक होने के साथ-साथ वो राजनीतिक कार्यकर्ता भी थे और उन्होंने फ्रांस में बहुत राजनीतिक गतिविधियों में हिस्सा लिया। 20वीं शताब्दी में इस दर्शन को उन्होंने एक नई स्वीकृति प्रदान की। इसके साथ उन्होंने साहित्य सिद्धांतों में भी एक, एक विशेष प्रकार का हस्तक्षेप किया। स्वयं उन्होंने रचनाएं भी लिखी, साहित्य और गद्य लिखा आमतौर से, इसलिए उन्होंने आमतौर से अपने Sahitya Chintan में गद्य लेखकों को महत्व दिया। दूसरी जो है, उन्होंने कई लेखकों और आलोचकों को प्रभावित किया कि किस तरह से साहित्य का प्रभाव, साहित्यकारों पर Sartre का प्रभाव पड़ा, इसे भी हम इस इकाई के माध्यम से जान पाएंगे, क्योंकि Sartre बहुत प्रभावशाली चिंतक और विचारक थे। इस पाठ का जो उद्देश्य है वो Sartre की साहित्य दृष्टि की विशेषताओं को और उनकी प्रमुख शिक्षाएं क्या थी, प्रमुख मान्यताएं क्या थी, उनको जानना है, उसी को हम जानने की कोशिश करेंगे। इस संदर्भ में जो पहली महत्वपूर्ण बात है जो हमें जाननी चाहिए वो ये है कि Sartre जो है मुख्यतः अस्तित्ववादी दार्शनिक थे, चिंतक थे, विचारक थे और उनके जो सारे कर्म हैं, उनका जो सारा चिंतन है उस अस्तित्ववाद से अनुप्राणित है और इसलिए हमें उसके संदर्भ में ही Sartre की मान्यताओं को जानने की ज़रूरत है। इसलिए ये सबसे पहली बात हमें ध्यान में रखनी चाहिए। अस्तित्ववादी दर्शन में और सारी बहुत सारी बातें हैं जिसका हमसे कोई संबंध नहीं, माने साहित्यकारों से साहित्य चिंतन में संबंध नहीं है। सिर्फ दो बातें बड़ी महत्वपूर्ण हैं। उनके चिंतन में सबसे महत्वपूर्ण उन्होंने जोर दिया है स्वतंत्रता पर।
मानवीय स्वतंत्रता Sartre के अनुसार सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। दूसरी बात उन्होंने महत्वपूर्ण दी, वो है सार्थकता। हम हमारे जीवन की सार्थकता किस चीज़ में ढूंढते हैं? ये दो जो अवधारणाएँ हैं, जो अस्तित्ववादी दर्शन की अवधारणाएँ हैं, वो अवधारणाएँ Sartre की साहित्य दृष्टि में भी प्रतिबिंबित होते हैं। Sartre जो अस्तित्ववाद की दो परंपराएँ हैं, एक आस्तिकतावादी जो दार्शनिक थे, एक नास्तिकतावादी थे। तो Sartre नास्तिकतावादी अस्तित्ववादियों के अंतर्गत आते हैं, लेकिन वो इस विषय पर बहस नहीं करते। वो कहते हैं कि इस सृष्टि को परमात्मा ने बनाया तो बनाया होगा या नहीं बनाया, इसके बारे में हमको कुछ नहीं कहना। हो सकता है उन्होंने बनाया हो, हो सकता है उन्होंने न बनाया हो, ये बहस का मुद्दा नहीं है। मुद्दा यह है कि यदि बना भी दिया हो तो उन्होंने इस सृष्टि का निर्माण करके उसको छोड़ दिया, अब उसमें ईश्वर का कोई दखल नहीं। मनुष्य अपनी सक्रियता से, अपनी क्रियाशीलता से इस सृष्टि को अर्थ देता। ये जो दुनिया है ये बिखरी हुई है, ये घटनाएँ भी बिखरी हुई, अलग-अलग तरह की चीज़ें होती रहती है, उनको वो व्यवस्था करता, व्यवस्था देता और फिर अपनी क्रिया के माध्यम से, अपनी सक्रियता के माध्यम से अपने अस्तित्व की सार्थकता सिद्ध करता। पहले तो वो सृष्टि को अर्थ देता है और अर्थ देने के क्रम में अपनी सार्थकता करता है। और ये जो कार्य है, ये जो मूल जो मान्यता है, ये सभी कर्मों में ऐसा ही होता है मनुष्य का। इसलिए चाहे वो राजनीतिक क्रियाकलाप हो, चाहे साहित्यिक क्रियाकलाप हो, चाहे दर्शन का क्रियाकलाप हो, चाहे कुछ भी हो, मनुष्य इसी तरह से करता है और वो इस सार्थकता के उसमें ही अपना कर्म करता है। और साहित्यिक भी इसी तरह का एक तरह का मानवीय कर्म है। अब दूसरी बात जो Sartre के संदर्भ में जानने की होती है वो ये कि जो साहित्य है या जो रचना है, वो उसका जो अर्थ है, वो अर्थ जो है वो मनुष्य देता, पाठक देता। जैसे सामान है, मान लीजिए टेबल है, कुर्सी है, ये घर है, ये, ये तो एक खंडर है, इसको मनुष्य अर्थ देता। इसी तरह जो साहित्यिक रचना है, उस रचना का अर्थ भी पहले से निश्चित नहीं होता, उसका अर्थ तब खुलता है जब पाठक उसे पढ़ता। यानी जब मनुष्य सृष्टि पे कर्म करता है तब सृष्टि का अर्थ खुलता है। उसी तरह रचना का अर्थ भी तब खुलता है जब पाठक उसे पढ़ता है। और इसलिए कोई भी रचना Sartre के अनुसार पाठक सापेक्ष होती है। लेखक ने निर्मित किया, लेखक ने रचना को रचा और उसके बाद पाठक है वो पढ़ता। अब यहाँ एक और बात Sartre कहता है कि जो, जो भी लेखक लिखता है वो पढ़ने के लिए लिखता, वो आत्मसंतुष्टि के लिए नहीं लिखता। लेखक Sartre इस उन लोगों को नहीं मानते जो कहते हैं कि हमने तो अपने ही मर्जी से, अपने ही मौज से अपने लिए लिखा। नहीं, अपने लिए कोई लिखने का कष्ट नहीं उठाता।
जब भी आप लिखते हो तो दूसरे को सुनाते हो, दूसरे के लिए लिखते हो, और तब आप ये चाहते हो कि कोई उसको पढ़े, और जो पढ़ेगा वो अपना एक अर्थ देने के लिए स्वतंत्र है। और जब कोई किसी रचना को पढ़ लेता है तब वो रचना रचना बनती है, साहित्य पूर्ण होता है। अगर वो कोई नहीं पढ़ता, कोई किसी कृति को नहीं पढ़ता तो आड़ी तिरछी रेखाएं होती है, या कागज के पन्ने होते हैं, या कुछ ऐसा ही कुछ लिखा हुआ सा होता है जिसका कोई अर्थ नहीं। इसलिए लेखक, फिर यहाँ पर Sartre के अस्तित्ववाद से इसको जोड़ के देखें कि लेखक स्वतंत्रता के लिए लिखता। लेखक का उद्देश्य होता है कि हम मानवीय स्वतंत्रता को बढ़ाएं, मेरी मर्जी है, मैं लिखता हूँ और मुझे ये लिखना, तो ये मेरी स्वतंत्रता। कोई मुझे ये निर्देशित नहीं कर सकता कि आपको ऐसे लिखना चाहिए। क्यों लिखना चाहिए? मैं स्वयं लिखूंगा, अपनी उससे लिखूंगा, अपनी स्वतंत्रता के लिए। अब जो पाठक है वो कहता है कि ठीक है आपने लिखा, अब हम हमारा पढ़ेंगे तो ये हम इसको हमको क्या समझ में आया, ये आपके बताने से नहीं होगा। यानी रचनाकार उसको अर्थ का निर्देश नहीं दे सकता। मैं रचना एक पाठक के रूप में उसका अर्थ मुझे देना है और अर्थ देने की ये स्वतंत्रता होती है। इसलिए जब लेखक स्वतंत्र होता है तो Sartre के अनुसार पाठक भी स्वतंत्र होता है और वे अपने पाठ का नया अर्थ देता है। इसलिए एक ही पाठ के परस्पर विरोधी अर्थ मिलते हैं। आप एक समय में इतिहास के साथ अलग-अलग तरह के पाठक आते हैं, आपको अलग-अलग तरह के अर्थ आते हैं। प्रेमचंद के गोदान के अलग-अलग तरह के अर्थ आते हैं। हर व्यक्ति अपने ढंग से उसकी रचना करता है, चाहे वो रामचरितमानस हो, चाहे रामायण हो, महाभारत हो, पुरानी कृतियाँ हो, चाहे नई हो, उनको भी हर पाठक अपने हिसाब से पढ़ता है, अब उसकी अपनी स्वतंत्रता। तो ये जो स्वतंत्रता की अवधारणा है, जो मूल अस्तित्ववादी अवधारणा है Sartre की, ये अवधारणा उनके साहित्य में भी प्रतिफलित होती है। Sartre ने उन्नीस सौ सैंतालीस में एक निबंध लिखा, what is literature, साहित्य क्या है। और ये निबंध पत्रिका में, फ्रेंच की कुछ पत्रिका में प्रकाशित हुआ धारावाहिक। तो ये इसमें उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के साथ प्रतिबद्धता की अवधारणा पर भी Sartre ने विचार किया और तीन प्रश्न उन्होंने उत्तर देने की कोशिश की, जिन्होंने ये कहा भाई क्या होता है लेखन, लेखन क्या है, साहित्य क्या है, what is literature, साहित्य क्या है और क्या साहित्य नहीं है, इसका ये भी एक अर्थ होता है। दूसरा उन्होंने कहा भाई साहित्य किस लिए, क्यों आप साहित्य लिखते हो, क्यों पढ़ते हो। और तीसरा उन्होंने कहा कि साहित्य किस लिए। ये तीन प्रश्न हैं जो Sartre के Sahitya Chintan के केंद्रीय प्रश्न है और इन्हीं के इर्द गिर्द इनकी सारी मान्यताएं। पहला प्रश्न जो Sartre पूछते हैं कि उस लेखन क्या है, इसका उत्तर देते हुए Sartre कहते हैं कि लेखन की प्रक्रिया के स्वरूप और उसके स्वभाव की हमको जांच परख करनी चाहिए। इसलिए वो व्याख्या करते हैं, एक बात कहते हैं कि लिखना जो है वो चित्र बनाने और संगीत रचना से बिल्कुल भिन्न प्रक्रिया। चित्रकार और संगीतकार दर्शकों के लिए रचते समय जो है उसी को प्रस्तुत करते हैं और दर्शक भी उसमें वही ग्रहण करने के लिए स्वतंत्र है जो वे चाहते हैं, जबकि लेखक के पास अपने पाठकों को लिए देने के एक अर्थ होता है। अब दो चीज़ें, जो चित्रकार है तो जैसा उनको आया उन्होंने एक अपना चित्र बना दिया, या इसी तरह से संगीतकार ने दर्शकों के लिए स्वर से उन्होंने कुछ काम कर दिया। लेकिन जो लेखक होता है, लेखक के पास में अर्थ होता है, वो अर्थ देता है, अर्थ संप्रेषित करता है, और ये भेद है। और ये भेद उन्होंने सिर्फ साहित्य और अन्य कला रूपों में ही नहीं किया, वरन वो कविता और गद्य में भी ये फर्क करते हैं। वो कहते हैं कि कविता जो है वो शब्दों का इस्तेमाल करती है, अलग तरह से करती है, उनके शब्द बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन जो गद्य लेखक होता है उसके लिए शब्द तो चलो जो भी महत्वपूर्ण होते हैं, लेकिन उनके लिए अर्थ महत्वपूर्ण होता है। इसलिए कि लेखक और विशेष रूप से गद्य का लेखक अर्थ को संप्रेषित करता है, और ये जो अंतर है ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसी से आगे चल कर के Sartre की साहित्य संबंधी मान्यताओं को देख सकते हैं। इसको इस तरह से भी कह सकते हैं कि गद्य जो है शब्दों का प्रयोग करता और कविता शब्दों को प्रस्तुत करती। अब जो है प्रयोग करना और प्रस्तुत करना, ये दो क्रियाएं हैं कहने को, लेकिन Sartre का कहना है कि जब कोई चीज़ हम किसी का प्रयोग करते हैं तो हमारा उद्देश्य उससे बाहर होता है, और जब हम उनको प्रस्तुत करते हैं तो हम तो शब्द प्रस्तुत करते हैं, आपके सामने ये शब्द है। और इसलिए कवि के लिए शब्दों का सामग्री के रूप में वही महत्व है जो चित्रकार के लिए रंगों का और संगीतकार के लिए स्वरों का। और गद्य लेखक के लिए शब्द केवल सामग्री नहीं है, बल्कि ऐसी सामग्री होते हैं जो पहले से ही एक खास तरह से विन्यस्त होती है। गद्य लेखक को एक कुशल वक्ता की तरह समझना चाहिए। कुशल वक्ता का जो बोलना होता है वो कोई निष्क्रिय कर्म नहीं होता। वो वक्ता वो जब बोलता है तो वो कर्म का प्रेरणा देता है। जब भी लेखक लिखता है तो उसके मन में अर्थ होता है, अर्थ होता है तो कर्म की प्रेरणा देता है। इसलिए शब्द और कर्म इनके साथ में अन्योन्याश्रित संबंध है, ये Sartre का मानना। और इसीलिए बोलते समय वो सिर्फ तथ्यों को ही अनावृत कर रहे होते हैं, तो इसी क्रम में उनको बदल भी रहे होते हैं। जब आप अर्थ की सृष्टि करते हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि आप कुछ चीज परिवर्तन कर रहे हो, कुछ परिवर्तन करना चाहते हो, और ये जो परिवर्तन करना चाहते हो, क्यों ये जो दुनिया दिखाई दे रही है, इस दुनिया के अंदर जो कुछ चीज़ें आपको दिखाई दे रही है उसको हमको बदलना। और व्यक्ति, हर एक व्यक्ति, हम जिस दुनिया में रहते हैं तो अपने कर्मों के प्रति हम स्वयं उत्तरदायी होते हैं, और इसलिए लेखन की परिभाषा को उसकी विस्तृत अंतर्वस्तु में प्रस्तुत करने के बाद Sartre जो है वो रूप की समस्या पर बात करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो मुख्य जो बात Sartre की है कि जब हम बात कहते हैं, जब हम लिखते हैं, लेखक जब शब्दों का प्रयोग करता है तो उससे एक अर्थ ध्वनित होता है, और जो अर्थ होता है वो परिवर्तन की दिशा में आता है। हम इस दुनिया में कुछ कुछ बदलना जुड़ना चाहते हैं, हम सिर्फ आपको बताना नहीं चाहते, हम सिर्फ दुनिया को समझना नहीं चाहते, हम दुनिया में परिवर्तन करना चाहते हैं, बदलना चाहते हैं। और इस अर्थ में सिर्फ उसकी अभिव्यक्ति नहीं करते, वरन हम उसको उसका रूपांतरण करने हैं। तो जब भी लेखक लिखना चाहता है, जब भी वो लिखने लगता है, तो वो एक अपनी रचना को चुनता है, और ये जो चयन है ये उसकी स्वतंत्रता है। और इसीलिए लिखने का अर्थ होता है Sartre के अनुसार स्वतंत्रता का वर्ण करना, कि ये स्वतंत्रता मैंने चुनी। फिर वो कहते हैं कि दूसरी बात कि भाई किस लिए साहित्य, लेखन का क्या मतलब? तो Sartre कहते हैं कि साहित्य जो है वो संप्रेषण का माध्यम, और कलात्मक सृष्टि की प्रेरणा के लिए वे अनुभूति आवश्यक होती है कि हमारा अस्तित्व इस दुनिया के लिए आवश्यक है। मैं अपने लिए बहुत महत्वपूर्ण हूँ, मेरी अपनी अपने जीवन की सार्थकता। इसलिए मनुष्य जब यथार्थ की कल्पना करता है तो उन संबंधों को उद्घाटित करता है जो उसकी अनुपस्थिति में असंभव होता है। अर्थात मनुष्य की चेतना यथार्थ को संकल्पित करते समय उसे केवल प्रतिबिंबित नहीं करती बल्कि प्रकाशित करती है। अब प्रतिबिंबन में और प्रकाशन में भी इन्होंने फर्क किया कि जब आप प्रकाशित करते हो तो आपके सामने एक नया अर्थ उद्घाटित होता है, और इसलिए वो जो साहित्य लेखन है वो एक तरह की सचेत क्रिया, माने साहित्य ऐसा नहीं है कि हमारी कोई देवी अंतर प्रेरणा हुई या जब मन मोज हुआ जो उसको हमने लिख दिया, नहीं, हम सचेत रूप से देखते हैं और उसके होने से इस यथार्थ पर कोई न कोई प्रभाव पड़ना चाहिए। मनुष्य यथार्थ को केवल संप्रेषित संकल्पित करता है तो वो उसमें से एक अर्थ बनता है। इसलिए मनुष्य सृष्टा हो सकता है, लेकिन तभी जब वे यथार्थ को उद्घाटित करने की वृत्ति से छुटकारा पाए। इस स्थिति में यथार्थ की जो छवि उसकी चेतना में उत्पादित होगी वह आश्वस्त करेगी कि उसका सृष्टा वे स्वयं है और ये सृष्टि आत्मनिष्ठ और व्यक्तिपरक है, और अपनी सृष्टि, अपनी इस रचना को किसी बाहरी दृष्टिकोण से देख पाने में वे असमर्थ होगा और आत्मपरक दृष्टि से ही उसे वो समझ पाएगा। अब लेखक अपने अस्तित्व को अपनी रचना के संदर्भ में अनिवार्य और आवश्यक पाएँगे। यहाँ पर लेखक सृष्टा है, उद्घाटन करता नहीं।
उद्घाटन करता दूसरों की बात बताता है कि ये हमने उद्घाटित किया, लेकिन रचना करने वाला उस उद्घाटन के बाद अपनी बात कहता। और मनुष्य एक ही समय में सृष्टा और उद्घाटन करता दोनों नहीं हो सकता। जब वह उद्घाटन करता था तो दुनिया उसकी पकड़ में थी, जब वह चाहता तो आँख बंद कर लेता तो दुनिया ओझल हो जाती। अर्थात दुनिया को देखना या नहीं देखना उसकी इच्छा पर निर्भर करता था, मगर एक सृष्टा के रूप में उसके द्वारा रची गई दुनिया उसके हाथों से लगातार फिसलती जाती है। जिसे लेखक ने रचा है उसे वे अंतिम रूप में उद्घाटित नहीं कर पाता, क्योंकि रचना में संभावना के कई स्तर होते हैं। अतः सृष्टा के रूप में लेखक अपनी ही सृष्टि का अंतिम रूप से निश्चित उद्घाटन नहीं कर सकता और रचना के उद्घाटन का ये काम जो है वो पाठक करता है और रचना के भीतर से पाठक उसके अर्थ को निकालता है। इसका एक उदाहरण द्वारा समझा जा सकता है। एक नवोदित चित्रकार अपने अध्यापक से पूछता है, Sartre ने उदाहरण दिया कि मैं अपनी रचना को पूर्ण कब मानूं, कब मैं कह दूं कि मेरी पूरी हुई? तो अध्यापक जवाब देता है कि जब तुम अपनी रचना को देखकर आश्चर्य से भर उठे और स्वयं से कहो कि या ये मैं ही हूँ जिसने इसे रचने का अद्भुत काम किया। जाहिर है कि एक अलग कलाकार ऐसा कभी नहीं कह पाएगा, क्योंकि किसी रेखा को, किसी रंग की गहराई को और किसी शब्द को संबोधित करने की संभावना रचना में लगातार बनी रहती है। रचना कभी भी अपने को रचयिता पर आरोपित नहीं करती, भले ही वह अन्य लोगों को पूर्ण प्रतीत हो हुई हो। इसलिए हमेशा रचना स्थगन की अवस्था में होती है और इस स्थगन की अवस्था में रहने के कारण वो पढ़ना जो है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। जब आप रचना करते हो तो उसे पढ़ना भी चाहिए। लिखे हुए का अस्तित्व तभी तक है जब तक वह पढ़ा जा रहा। अगर पढ़ना खत्म तो लिखा गया भी खत्म, पढ़ा गया अधूरा तो लिखा गया भी अधूरा। अगर पढ़ा नहीं गया तो शब्द कागज पर तो धब्बा है, उसमें तो कोई मतलब नहीं। तो लिखने की क्रिया और पढ़ने की क्रिया दोनों एक दूसरे से संबद्ध है और दोनों एक दूसरे की पूरक है, और ये दोनों क्रियाएँ अपने निष्पादन के लिए लेखक और पाठक की मांग करती है। और लिखने की क्रिया में जो निहित सृष्टि है और वो दृष्टि है, उसका द्वंद्व है, वो पढ़ने की क्रिया में होता है। इसलिए लेखक और पाठक का संयुक्त प्रयास है और उस मूर्त और काल्पनिक वस्तु को वो दृश्यमान कर देता, वो दिखाई देता, जो अन्यथा मानसिक कला बनकर रह जाती। अतः ऐसा कोई कला नहीं है जो दूसरों के द्वारा और दूसरों के लिए न हो। लेखक अपने लिए नहीं लिख सकता, वे हमेशा दूसरों के लिए लिखता है। और पढ़ने की क्रिया में वस्तुनिष्ठा और आत्मनिष्ठा दोनों का महत्व होता है। वस्तुनिष्ठा तो एक संरचनात्मक ढांचा है और जो पाठक पर अपने को आरोपित करता है, और आत्मनिष्ठा इसलिए महत्वपूर्ण है कि वे न केवल वस्तुनिष्ठा के उद्घाटन के लिए बल्कि उसके अस्तित्व की आश्वस्ति के लिए भी आवश्यक होता है। Sartre ये भी कहते हैं कि कोई साहित्यिक कृति भाषा में नहीं होती, भाषा के माध्यम से संप्रेषित होती है और इसीलिए पढ़े जाने पर ही कोई साहित्यिक कृति संपूर्ण, प्रकट और सही अर्थ में रचना के रूप में स्थापित होती है। इसलिए लेखक को भी पाठक की जरूरत होती है, पाठक को कृति की जरूरत होती है, किताब की जरूरत होती है, कोई कोई लिखी हुई रचना की जरूरत होती है, लेकिन लेखक को भी अपने कर्म की पूर्णता के लिए पाठक की जरूरत होती है। और Sartre के अनुसार प्रत्येक साहित्यिक कृति पाठक की स्वतंत्रता की मांग करती है, जिससे पाठक एक रचना या सृष्टि रूप में उसे स्थापित करने में अपना योग दे सके। अतः पाठकों के बिना साहित्य की सृष्टि नहीं हो सकती। यहाँ ये बात ध्यान रखने की है कि जब Sartre रचना के संदर्भ में पाठक की स्वतंत्रता को जोर देने लगते हैं तो उनके अस्तित्ववादी चिंतन दृष्टि फिर प्रभावित हो जाती है। Sartre ये भी स्पष्ट करते हैं कि लेखक और पाठक के बीच एक दूसरे की स्वतंत्रता को स्वीकार करने का अव्यक्त समझौता होता है। अतः पाठक ये पहले से मानकर चलता है कि लेखक ने अपने लेखन में स्वतंत्रता की गरिमा को पहचानते हुए एक महत्तर आयाम दिया है, अन्यथा उसका लेखन नीरस और जड़ होता है। इसी के समानांतर लेखक भी पाठक की स्वतंत्रता को स्वीकार करता है, क्योंकि उसकी कृति के संपूर्ण होने की मूलभूत शर्त होती है। इसलिए पढ़ने की क्रिया उदारता के व्यवहार का उदाहरण बन जाता है। पाठक के सहयोग द्वारा लेखक अपनी सृष्टि को पुनः प्राप्त करता है। इस तरह से उसका स्रोत मानवीय स्वतंत्रता में मिलने लगता है। साहित्य लेखक और पाठक दोनों को आबद्ध करता है। Sartre यहाँ पर थोड़ा यथार्थवाद की आलोचना करते हैं और उनका मानना है कि यथार्थवाद सिर्फ देखने का चिंतन है, कर्म का नहीं है। और जो कर्म नहीं है वो आबद्ध नहीं है, प्रतिबद्ध नहीं। इसलिए वो ये स्थापित करते हैं कि लेखन की रचनात्मकता का स्रोत मानवीय स्वतंत्रता में ही निहित है और स्वतंत्र मनुष्यों को संबोधित करने वाला स्वतंत्र मनुष्य ही लेखक हो सकता है और विषय के रूप में एक ही चीज चुनता है, स्वतंत्रता। इसलिए स्वतंत्र मनुष्य उसी स्वतंत्रता की कामना करता है। यहाँ इस प्रश्न का भी उत्तर मिलता है कि लेखन किस लिए। Sartre के अनुसार लेखन गहन और असंदिग्ध रूप से मानवीय स्वतंत्रता से जुड़ा हुआ है। मानव स्वातंत्र्य के प्रति प्रतिबद्धता के चलते लेखक लोकतंत्र और राजनीति के क्षेत्र में आता है। लेखन स्वतंत्रता प्राप्ति का उद्यम है। अतः लेखन किस लिए, तो Sartre का उत्तर है कि लेखन स्वतंत्रता के लिए। इस प्रश्न का उत्तर कि भाई लेखन किस लिए, स्वतंत्रता के लिए, सभी मनुष्यों के लिए लेखक लिखना चाहता जो उसके लिए उपलब्ध पाठक होते हैं, सिर्फ पाठक उनके।
लेखक की महत्वाकांक्षा होती है कि वे ऐतिहासिकता के समकालीन क्षण का अतिक्रमण करके अमर हो जाए। लेकिन Sartre ये भी स्पष्ट करते हैं कि लेखक अपने समकालीन साथी लेखकों और समान संस्कृति को साझा करने वाले सहोदर सदस्यों से संवाद करता है। लेखक का अपने समकालीनों के साथ जो संवाद होता है वह कई अर्थों में विशिष्ट होता है, अलग होता है। ये संवाद इतिहास का एक क्षण का हिस्सा होता है और इसी क्षण पर अंकित होता है। अतः लेखक को अपने समाज से जुड़ना होता है। लेखन होने का अर्थ है समाज से जुड़ाव का चयन करना। और एक बार लेखक जब ये चुनाव करता है तो उसकी राह आसान नहीं होती। समाज से जुड़ते ही समाज का दबाव उस पर पड़ने लगता है, परंतु लेखक के लिए सबसे महत्वपूर्ण होती है उसकी स्वतंत्रता। अतः यहाँ लेखक और जनसाधारण के बीच का संबंध बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। प्रश्न समाज का चाहे जितना दबाव हो, लेखक अपनी मर्जी का मालिक, लेखक अपनी स्वतंत्रता का हो। अब यहाँ पर Sartre ने ये अफ्रो अमेरिकी लेखक रिचर्ड राइट का उन्होंने उदाहरण दिया। रिचर्ड राइट अश्वेत लोगों के अधिकारों की रक्षा के लिए लिखते हैं और यहाँ पर दो बातें जोर देते हैं कि एक तो जब वो निग्रो या अश्वेत अमेरिकन या अफ्रीकन अमेरिकन को संबोधित करते हैं तो उनका एक संबोधन होता है कि ये मनुष्यों के लिए है, हम हमारे लोगों के लिए, अपने लोगों के। और दूसरी बात यह है कि वो जिन पाठकों को संबोधित करता है वो द्विभाजित है। एक तरफ वो अश्वेत अमेरिकन का समर्थन करते हैं और जो श्वेत अमेरिकन हैं जिनके अंदर रंग भेद की नीति है उनके वो खिलाफ होते हैं। तो यहाँ पर Sartre ये उदाहरण देते हैं कि अगर आप एक एक सारे समाज का तो आपने नहीं किया, आप तो खाली अपने वर्ग का समर्थन कर रहे हो, तो इसमें मानवीय स्वतंत्रता कैसी है। कहते हैं कि राइट ने अपने लोगों के समर्थन में दिया, लेकिन वो उनको भी संबोधित करता है कि आप भी उनकी स्वतंत्रता को, अश्वेत अमेरिकन की स्वतंत्रता को आप स्वीकार करो, और वो उनके पक्ष में होता है। इसलिए बाहरी तौर पे भले ही वो दिखे कि वो श्वेत अमेरिकन के खिलाफ लिख रहा है, लेकिन नहीं, वो अपने अपनी मान्यताओं के अनुसार वो उस वर्ग को भी बदलना चाहता है जो प्रतिक्रियावादी। और Sartre कहते हैं कि प्रतिक्रियावादी यथार्थ जनता है और प्रगतिशील जनता कौन सी, आभासी जनता में भी हो सकती है ऐसी जनता। और Sartre ने इसलिए मध्य युग से लेकर बीसवीं शताब्दी तक यथार्थ और आभासी जनता के संबंधों का ऐतिहासिक अध्ययन किया और इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि वर्तमान के में जो साहित्य है वो अजनबीपन के कठिन दौर से गुजर रहा है और वह साध्य के बजाय साधन या उपकरण मात्र बनकर रह गया। Sartre लेखन की वर्तमान स्थिति को तीन बिंदुओं पर समेटते हैं। पहला, आज लेखक व्यवस्थित रचना के बजाय अव्यवस्था को पसंद करता है, व्यवस्था को पसंद नहीं करता। अतः वह गद्य के बजाय कविता की ओर अधिक जाता है। दूसरा ये कि वह साहित्य को जीवन की अभिव्यक्ति के अन्य नमूनों की तरह अभिव्यक्ति का एक नमूना मात्र मानता है। अतः वह साहित्य के लिए अपने जीवन का बलिदान नहीं कर सकता। तीसरा ये कि आज लेखक नैतिक चेतना के संकट से गुजर रहा है, क्योंकि अब वे अपनी भूमिका को परिभाषित कर पाने में असमर्थ है। अतः Sartre लेखक के लिए प्रस्तावित करते हैं कि वे ऐसे सक्रिय हों कि उसका अस्तित्व बचा रहे और समाज एवं उसके संबंधों के मध्य संतुलन की अवस्था पनप सके। यह संतुलन प्रगतिशील राजनीति के जुड़कर ही प्राप्त किया जा सकता है और इसलिए अंत में Sartre उस आदर्श सामाजिक व्यवस्था की कल्पना करते हैं जहां आभासी जनता और यथार्थ जनता के बीच में संवाद हो सकता है। इसलिए Sartre जोर देकर कहते हैं कि साहित्य में संपूर्ण मानवीय दशा का चित्रण होना चाहिए और उसे मानव शास्त्रीय भी होना चाहिए। इस तरह Sartre की नज़रों में साहित्य लेखक और समाज के बीच में पनपने वाले संवेदनशील संबंधों का उत्पाद है और इसीलिए उन्होंने कला कला के लिए की अवधारणा का पुरजोर विरोध किया। उनकी साहित्य दृष्टि रूपवाद का भी विरोध करती है और उन्होंने गद्य के, के को ज़्यादा महत्व दिया है पद्य की तुलना में, क्योंकि उसके अंदर एक अर्थ की सृष्टि होती है। इसलिए Sartre के मान्यताओं को अगर वापस सार रूप में समझने की कोशिश करें तो साहित्य में Sartre के अनुसार साहित्य में, रचना में, लेखन में लेखक शब्द का इस्तेमाल करते हैं और जो शब्द होते हैं वो क्रियाशील होते हैं, इसलिए शब्द कर्म की प्रेरणा देते हैं। अगर मान लीजिए कोई आपने ऐसा शब्द लिखा जो कर्म की प्रेरणा न दे तो Sartre के अनुसार वो लेखन नहीं हुआ। और वो कहते हैं कि जब भी आदमी बोलता है, मनुष्य जब बोलता है तो वो कहता है कि नहीं, मैं ये बदलना चाहता हूँ। अगर सब चीज़ ठीक ही ठीक चल रही हो, आराम आराम से सब चीज़ें हो रही हो, जो है उससे अल-, अलग और उससे अगर आप बेहतर करना चाहते हो तभी आप बीच में बोलते हो कि नहीं नहीं, ये जो आप कर रहे हो ये ठीक नहीं कर रहे हो। मनुष्य की सक्रियता, मनुष्य की अभिव्यक्ति, मनुष्य का बोलना ये तब होता है जब आप परिवर्तन करना चाहते हो। और इसीलिए जब भी आप बोलते हो तो आप निष्क्रिय नहीं होते हो, बल्कि उस सारे समाज में, उस समाज की जो क्रियाशीलता है उस क्रियाशीलता में आप हस्तक्षेप कर रहे हो। और इसलिए लिखने का अर्थ हुआ स्वतंत्रता का वर्ण। जब भी आप लिखते हो तो कहते हो कि मैं ऐसा सोचता हूँ, हमारा ये जो दुनिया है, समाज है, ऐसी ऐसी होनी चाहिए। ये आपके पास एक, एक नक्शा होता है। और ये जो स्वतंत्रता होती है वो सिर्फ अपने लिए ही नहीं होती, वो सबके लिए स्वतंत्रता होती है। और सबके लिए स्वतंत्रता तब जब पहले आप स्वतंत्र हो।
Sartre कहते हैं कि पहले स्वयं लेखक तो स्वतंत्र हो जाए, अपने चिंतन से, अपने विचारों से, अपने जीवन से, अपने कर्म से, सब चीज़ों के से पहले वो स्वतंत्र हो जाए और उस स्वतंत्रता के प्रति लेखक प्रतिबद्ध होता है। और यहाँ पर Sartre की प्रतिबद्धता की धारणा आती है कि, और फिर वो ये कहते हैं कि कोई भी लेखक मानवीय स्वतंत्रता के विरुद्ध लिख ही नहीं सकता। और क्यों नहीं लिख सकता? क्योंकि कोई भी लेखक अपने आप को अत्याचारियों की जमात में शामिल नहीं करना चाहता। वो जब भी लिखता है तो वो जनतंत्र के संदर्भ में लिखता है, क्योंकि उसका लिखना एक तरह का अर्थ है और उस अर्थ के द्वारा अपनी सार्थकता सिद्ध करना चाहता है। आपने अपने जीवन में क्या किया, अब तक क्या किया, जीवन क्या जिया, आप हिसाब किताब लगाते हो। मैंने, मैं इस दुनिया में आया तो मैंने इस दुनिया में क्या-क्या अच्छा किया, और जब आ, अगर आपको लगता है कि आपने कुछ भी अच्छा नहीं किया तो ऐसे में बहुत मुश्किल होता है ऐसे आदमी को जीना। इसलिए हर व्यक्ति अपने अपने लिए जीवन की सार्थकता की तलाश करता और ये सार्थकता उसको स्वतंत्रता में मिलती है कि मैंने कुछ ऐसा ऐसा काम किया जिससे मनुष्य में वो आगे आने वाली पीढ़ियों में स्वतंत्रता के ये ये भाव जो है वो, वो जागृत होंगे। आप तभी कर्म कर पाते हो और तभी आप जो है उनका विरोध भी करते हो जिनसे आप सहमत नहीं। और इसीलिए अत्याचारियों का विरोध करते हैं, स्वतंत्रता का विरोध करते हैं और समर्थन करते हैं स्वतंत्रता का। और वो एक स्वतंत्र मनुष्य है और एक स्वतंत्र मनुष्य को संबोधित करता। और ये जो स्वतंत्र मनुष्य को जो संबोधित करता है तो ऐसा स्वतंत्र मनुष्य स्वतंत्र समाज में ही संभव होता। और इसलिए Sartre के अनुसार जो जनतांत्रिक व्यवस्था है उसी में स्वतंत्र समाज संभव है। और इसीलिए इस वो जो जो जनतांत्रिक व्यवस्था है उसका समर्थन करते हैं Sartre, और वो किसी भी प्रकार की जो तानाशाही होती है उस तानाशाही का Sartre अपने लेखन में समर्थन नहीं करते। और वो कहते हैं कि प्रत्येक लेखक जनतंत्र का ही समर्थन करता है क्योंकि उसी में उसको एक तरह के स्वतंत्र पाठक मिलते हैं। और इसी कारण वो निग्रो रचनाकारों की भी जो है तारीफ करते हैं, क्योंकि वो अपने वर्ग के हित में दूसरे वर्ग से घृणा तो अभिव्यक्त करता है, लेकिन वो कहते हैं कि उसकी स्वतंत्रता जिनके कारण बाधित हुई है उनको भैया ये बाधा देना बंद करो, वो ये सिखाता। हालांकि वो अराजकता का समर्थन नहीं करते। Sartre ये नहीं कहते हैं कि मेरी स्वतंत्रता मैं चाहे जो करूं, नहीं, आपकी जो मेरी जो स्वतंत्रता है वो दूसरे लोगों की स्वतंत्रता से जुड़ी हुई है, और इसलिए जब तक आप दूसरे व्यक्तियों की स्वतंत्रता को का सम्मान नहीं करोगे तब तक आपकी स्वतंत्रता भी नहीं रहेगी। और आप अगर अपने आप को स्वतंत्र चाहते हो, स्वतंत्रता चाहते हो, तो उस स्वतंत्रता के साथ में आपकी जिम्मेदारी भी आती है।
और ज़िम्मेदारी आपको कर्म करने की ज़िम्मेदारी आती है। इसलिए Sartre का जो Sahitya Chintan है वो कहीं ना कहीं जाके राजनीति से जुड़ जाता है, राजनीतिक कर्म की दिशा में जुड़ जाता है कि समाज की परिवर्तनकारी शक्तियों के साथ में लेखक को होना चाहिए। और इसलिए जो लेखक होता है वो पाठक से अपील करता है कि आप ऐसा ऐसा करो। वो जो अपील करता है वो अपील पूरी हो जाएगी ये भी कोई आवश्यक नहीं। हो सकता है कि ये अपील अधूरी रह जाए, हो सकता है कि वो न माने, और इसलिए कोशिश करता है कि जिन बातों की वो अपील करता है, जो वो अर्थ देता है, वो उस अर्थ के कारण पाठक में परिवर्तन की उम्मीद जगती है। और ये जो है दो तरह से इस परिवर्तन की उम्मीद या अर्थ के स्तर पर पाठक में आता है। एक तो ये कि रचना पढ़ने के बाद, Sartre का मानना है कि रचना पढ़ने के बाद कोई मनुष्य वही नहीं रहता, वो मनुष्य बदल जाता। दो चीज़ें होती हो सकती। एक तो ये कि या तो वो अपना व्यवहार बदल देता है कि पहले मैं ऐसा रहता था, अब मैं ऐसा रहूँ। घर के अंदर जो है पति पत्नी जिस तरह से खाने पीने का अपने काम की व्यवस्था करते हैं, तो जब आप स्त्रीवादी रचनाएं पढ़ते हैं तो पढ़ने के बाद में पुरुष को भी लगता है कि मुझे भी घर के इन कामों में पत्नी की मदद करनी चाहिए, तो वो अपने व्यवहार को बदल देता। अगर नहीं बदलता, कुछ चीज़ें ऐसी होती तो मैं हम तो नहीं बदलेंगे, तो जो वो काम कर रहे हो उस काम को पूरी गंभीरता से करते हो कि मैं जो कर रहा हूँ बिल्कुल ठीक कर रहा हूँ, और इसे संकल्प के साथ में करता, और इस तरह का जो लेखन होता है जिसको हम कहते हैं कि ये प्रतिबद्ध लेखन है। तो ये जो परिवर्तन की आकांक्षा है, ये परिवर्तन की आकांक्षा लेखक उत्पन्न करता है पाठकों में, और सारा का सारा जो समाज है वो लेखक के लिए पाठक की तरह से आता है। यानी जो व्यक्ति आपका साहित्य नहीं पढ़ता वो तो आपका समाज है ही नहीं, और जब आपका वो समाज है ही नहीं है तो उस पर तो आपकी रचना का कोई प्रभाव पड़ेगा ही नहीं। इसलिए रचना का प्रभाव उसी पे पड़ेगा जो पाठक है। इसलिए वो पाठक की मांग करते हैं, इसीलिए वो कहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मुझे पढ़ें। इसीलिए शिक्षा का महत्व है, साक्षरता का महत्व है, और लेखक उसके लिए बहुत जोर देते हैं कि सारा समाज साक्षर हो जाए, पढ़ा लिखा हो जाए, मेरी भाषा जाने, क्योंकि मेरा लिखा हुआ मेरी भाषा के लोग ही समझ सकते हैं। इसलिए Sartre के चिंतन का निहितार्थ वहाँ तक जाता है कि निरक्षरता समाप्त हो जानी चाहिए और मेरी भाषा का प्रचार और प्रसार होना चाहिए। अगर मेरी भाषा का प्रचार प्रसार नहीं हो पा रहा, मुझे पाठक नहीं मिल रहे हैं, तो वो अनुवाद के माध्यम से मिलना चाहिए। तो एक तरह की एक लंबी प्रक्रिया है जिस प्रक्रिया के अंतर्गत Sartre की ये जो मान्यताएं हैं वो हमारे साहित्य में चिंतन में आती है और साहित्य के स्वरूप को इस तरह से परिभाषित करती है कि जिसमें लेखक और उसका पाठक और पाठक दोनों के बीच में और परिवर्तन की आकांक्षा और अंततः एक नया और जनतांत्रिक समाज की स्थापना और उसका वर्चस्व बना रहे, उस, उसकी स्वतंत्रता बनी रहे और इसीलिए मेरी स्वतंत्रता तुम्हारी स्वतंत्रता से जुड़ी हुई है और सब मिलकर के एक बृहत्तर सामाजिक स्वतंत्रता की कामना Sartre अपने चिंतन और लेखन में करते हैं।